जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज मैं आपको चैत्र माह के सोम प्रदोष व्रत के बारे में बताने जा रही हूँ। शास्त्रों में बताया गया है कि भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए सोमवार और प्रदोष व्रत बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। अभी चैत्र माह का शुक्ल पक्ष चल रहा है। चैत्र शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि को प्रदोष व्रत रखा जाएगा। पंचांग के अनुसार इस बार चैत्र माह का दूसरा प्रदोष व्रत बहुत खास होने वाला है, क्योंकि ये सोम प्रदोष व्रत होगा। शिव के प्रिय दिन और तिथि का एक साथ होना अद्भुत संयोग माना जाता है। कहते हैं ऐसे संयोग में प्रदोष काल में शिव पूजा करने वालों की हर मनोकामना पूरी होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सोम प्रदोष व्रत करने का फल दो गायों का दान करने के बराबर मिलता है। सोम प्रदोष व्रत के दिन इस दिन पूरी निष्ठा से भगवान शिव की आराधना करने से जातक के सारे कष्ट दूर होते हैं और जीवन में खुशियां दस्तक देती है। जिन लोगों की कुंडली में चंद्र दोष है उन्हें सोम प्रदोष व्रत अवश्य करना चाहिए। इसके परिणाम स्वरूप कुंडली में चंद्रमा की स्थिति मजबूत होती है और मानसिक तनाव से मुक्ति मिलती है। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि का शुभारंभ 3 अप्रैल को सुबह छह बजकर चौबीस मिनट पर होगा और इसका समापन 4 मार्च को सुबह आठ बजकर पाँच मिनट हो जाएगा। प्रदोष काल में पूजा समय होने के कारण यह व्रत 3 अप्रैल 2023 सोमवार के दिन रखा जाएगा।